दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय में नामांकन के लिए एडमिशन शेड्यूल हुआ जारी। जी देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने रविवार को सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय जमुई की छठी कक्षा में सत्र 2024-25 के लिए एडमिशन शेड्यूल जारी कर दिया है। छठी कक्षा में एडमिशन के लिए 11 से 31 जुलाई तक ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। वह देखिए, form www.secondary.biharboardonline.com पर जाकर भर सकते हैं। जानकारी के लिए बता दें कि सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय जमुई की छठी कक्षा में छात्र छात्राओं के लिए साठ साठ सीटें निर्धारित है। प्रारंभिक प्रवेश परीक्षा प्रत्येक जिला मुख्यालय में निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर होगी। प्रारंभिक प्रवेश परीक्षा 12 अक्टूबर को संभावित है, वहीं मुख्य परीक्षा 20 दिसंबर को संभावित है। बढ़कर में देखिए, सावन का पहली सोमवारी आज दो लाख से अधिक श्रद्धालु पहुँचे। जब देखिए, विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेले की पहली सोमवारी आज है। श्रावणी मास में सोमवार का विशेष महत्व होने के साथ ही पहला सोमवार पड़ने के कारण रविवार तक रात तकरीबन दो लाख कांवरियों सहित शिव भक्तों का जुटान बाबा नगरी में हो गया। इसके सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं। श्रावणी मेला के छठे दिन रविवार को ही वास्तव में इस वर्ष देवघर वासियों को श्रावणी मेले का एहसास हुआ है। पूरा कंवरिया पथ कांवरियों से अटा रहा है। बोलबम महामंत्र दिन से लेकर रात तक गूंजता रहा। वह देखिए, श्रावणी मेला में रविवार को डाक बमों की संख्या में इजाफा देखा गया। डाक बम रविवार को डाक जल उठाकर सोमवार को वैद्यनाथ धाम पहुंचकर भोलेनाथ को जल अर्पण करते हैं। प्रखंड नियंत्रण कक्ष के अनुसार रविवार को तीन हज़ार अठासी डाक बम गंगा जल लेकर देवघर के लिए प्रस्थान किए हैं। बड़ी खबर में देखिए, बाबा गरीबनाथ धाम श्रावणी मेला को राजकीय दर्जा जल्द मिलेगा। जहाँ देखिए, बाबा गरीबनाथ धाम श्रावणी मेला को जल्द राजकीय मेला का दर्जा प्राप्त होगा। इसके लिए सरकार कैबिनेट में प्रस्ताव लाएगी। कैबिनेट की मुहर लगते ही बाबा गरीबनाथ धाम में लगने वाले श्रावणी मेला को राजकीय मेले का दर्जा मिल सकेगा। ये बातें राजस्व व भूमि सुधार मंत्री सह गन्ना उद्योग मंत्री आलोक कुमार मेहता ने कही है। ये रविवार को डीएन हाई स्कूल परिसर में जिला प्रशासन की ओर से आयोजित श्रावणी मेला के उद्घाटन के दौरान कही है। बाढ़कर में देखिए, बिहार के इन जिलों में आज होगी भारी बारिश, वज्रपात की भी चेतावनी, मौसम विभाग का अलर्ट। जहाँ देखिए, मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक राज्य भर में कई जगहों पर मेघ गर्जन और वज्रपात की चेतावनी जारी की है। पटना सहित अन्य जगहों पर आंशिक बादलों की आवाजाही और हल्के से मध्यम बारिश की स्थिति बन सकती है। फ़िलहाल मानसून ट्रप जैसलमेर से अजमेर, शिवपुरी सिद्धि, डाल्टनगंज शक्ति निकेतन से होकर मणिपुर तक फैला हुआ है। इसके प्रभाव से चंपारण और सीमांचल के तीन जिलों सहित कुल पाँच जिलों में आज भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। जिन जिन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है, उसमें पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, किशनगंज, अररिया और सीतामढ़ी शामिल है। मौसम विभाग ने सोमवार को राज्य के अधिकतर जिलों में वज्रपात और मेघ गर्जन के साथ आंशिक बारिश की चेतावनी भी जारी की है। वहीं देखिए 11 जुलाई को किशनगंज, अररिया और पूर्णिया में अति भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 12 जुलाई को सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज एवं मधेपुरा में अति भारी बारिश की चेतावनी है।
इसी दिन पूर्णिया, कटिहार और सहरसा में एक दो स्थानों पर भारी बारिश की चेतावनी है। बढ़कर में देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को राष्ट्रीय संयोजक बनाने की तैयारी, बेंगलुरु में हो सकता है फैसला, शरद पवार को भी मिल सकती है बड़ी ज़िम्मेदारी। जहाँ देखिए, अगले एक पखवाड़े में बड़े सियासी घटनाक्रम के आसार बन रहे हैं। एनडीए के पुराने साथियों को वापस लाने की कवायद चल रही है। पटना में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय की चिराग पासवान से हुई मुलाकात को इस संदर्भ में अहम माना जा रहा है। हम नेता जीतन मांझी और बीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी की एक दौर की मुलाकात भाजपा के शीर्ष नेता से हो चुकी है। और देखिए, तेरह जुलाई को दिल्ली में एक और बैठक होनी है। दूसरी ओर बेंगलुरु में सत्रह से अठारह जुलाई को विपक्षी दलों की बैठक में कुछ बड़े फैसले के कयास लगाए जा रहे हैं। खासकर विपक्षी दलों के बनने वाले गठबंधन में संयोजक नीतीश कुमार को बनाया जा सकता है। वहीं एनसीपी नेता शरद पवार को दूसरी बड़ी ज़िम्मेदारी दी जा सकती है। संसद के मानसून सत्र से ठीक पहले होने वाले विपक्षी दलों की बैठक में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को संयोजक बनाया जा सकता है। बड़े में देखिए, स्कूल छोड़ चुके लड़के लड़कियों को मैट्रिक और इंटर पास करने का मौका, सरकार उठाएगी खर्चा। जी देखिए, किसी भी कारण से स्कूल जाना छोड़ चुके लड़के लड़कियों को मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा पास करने का मौका मिलेगा। इसको लेकर बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने इस साल ऐसे तीन लाख युवाओं को चिन्हित करने का निर्णय लिया है। पंद्रह से अठारह वर्ष के लड़के लड़कियों का चयन होगा। बीपी ने जिलों को निर्देश दिया है कि ऐसे बच्चों को चिन्हित करें और उन्हें शैक्षणिक योग्यता के आधार पर मैट्रिक अथवा इंटरमीडिएट की परीक्षा देने के लिए प्रोत्साहित करें। Bihar board of open school के माध्यम से ऐसे युवाओं को परीक्षा दिलाया जाएगा ताकि उनके पास एक प्रमाण पत्र हो जिसका लाभ वे आगे उठा सके। देखिए, ऐसे बच्चों का चयन कर सरकार अपने खर्च से मैट्रिक इंटरमीडिएट की परीक्षा दिलाएगी। इसके लिए बच्चों को पाठ्यक्रम सामग्री भी उपलब्ध कराई जाएगी। जिलों को जारी निर्देश में कहा गया है कि 15 से 18 वर्ष के आयु के वर्गों जो भी बच्चे नियमित रूप से कक्षाओं में दाखिल होने के पात्र नहीं है, वह स्कूलिंग के माध्यम से दसवीं एवं बारहवीं की परीक्षा देना चाहते हैं तो उन्हें चिन्हित करें। बीपी ने ऐसे बच्चों के चयन के लिए सर्वे करने को कहा है। बड़े खबर में देखिए, बिहार के शिक्षक का मोबाइल पर नहीं कर सकेंगे चैट, रील्स शॉर्ट्स बनाने पर भी रोक, के के पाठक ने जारी किया आदेश। देखिए, बिहार के अस्सी हज़ार सरकारी स्कूलों में नियुक्त शिक्षक अब स्कूल अवधि में अनावश्यक मोबाइल चलाने में व्यस्त नहीं रह पाएँगे। शिक्षा विभाग ने स्कूल अवधि में शिक्षकों को व्हाट्सएप व अन्य चैटिंग पर रोक लगा दी है। इसके साथ ही शिक्षक शॉर्ट्स वीडियो और रील्स भी नहीं बना सकेंगे, इसके लिए भी उन्हें मनाही कर दी गई है। शिक्षक केवल शैक्षणिक गतिविधियों के लिए और ज़रूरी कॉल ही लगा सकेंगे। इसके लिए प्रधान अध्यापकों को सख्त निगरानी के लिए कहा गया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को इस आदेश को कड़ाई से लागू करने को कहा है। देखिए, के के पाठक ने आदेश जारी करके कहा है कि सभी शिक्षक स्कूल समय से आ जा रहे हैं। अधिकांश शिक्षक निष्ठापूर्वक शिक्षण कार्य में लगे रहते हैं, लेकिन इनसे कुछ शिक्षक ऐसे भी हैं जो बच्चों को टास्क देकर व्हाट्सएप देखने में लग जाते हैं। इसलिए विभाग ने इस पर सख्ती लगाते हुए स्कूल अवधि में इस तरह के सोशल मीडिया में व्यस्त रहने पर रोक लगाई गई है।
बड़े घर में देखिए, विदेश से पटना लौटे तेजस्वी ने बीजेपी पर किया हमला, लैंड फॉर जॉब में चार्जशीट पर बोले, केस में दम नहीं है, हम उनकी सर्जरी करेंगे। जब देखिए, विदेश से रविवार को डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पटना पहुँचे, साथ में लालू यादव भी मौजूद थे। आते ही तेजस्वी ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। सीबीआई की चार्जशीट पर पहली बार डिप्टी सीएम ने कहा कि केस में दम नहीं है, यह कोई पहला चार्जशीट नहीं है। हम लोगों ने जब से भाजपा को भगाया है तभी से बीजेपी साजिश रच रही है। हम अब बीजेपी की सर्जरी करेंगे। ये बातें उन्होंने पटना एयरपोर्ट पर कही है। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद भी ब्लड की जांच के लिए दिल्ली गए थे। तेजस्वी के साथ लालू प्रसाद भी पटना आए हैं। बता दें कि 10 जुलाई को बिहार विधानसभा का मानसून सत्र शुरू होने वाला है। वह देखिए, तेजस्वी यादव ने कहा कि इतने सालों से एजेंसी कहाँ थी? पहला चार्जशीट 2017 में दर्ज किया गया था। 2017 से अब 2023 हो गया है। इतने सालों तक एजेंसियां क्या कर रही थी, यह सबको पता है। बिहार और देश की जनता जानती है। जब जब हम लोग भाजपा को हराते हैं और भगाते हैं, तब तक केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कर चार्जशीट और रेड करवाती है। में देखिए, दस हजार करोड़ का अनुपूरक बजट पेश करेगी नीतीश सरकार। बिहार विधानसभा का मानसून सत्र 10 जुलाई से। जी देखिए, 10 जुलाई से शुरू हो रहे बिहार विधानसभा के मानसून सत्र में नीतीश कुमार की सरकार दस हजार करोड़ रुपए का अनुपूरक बजट पेश कर सकती है। सरकारी अधिकारियों के मुताबिक सत्र के पहले दिन चालू वित्तीय वर्ष का पहला अनुपूरक बजट वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी पेश कर सकते हैं। वित्त विभाग से जुड़े सूत्रों ने बताया कि अनुपूरक बजट दस हजार करोड़ रुपए के करीब का हो सकता है, जिसे शिक्षा विभाग समेत अन्य विभागों के लिए वित्तीय प्रावधान किए जाएंगे। वहीं देखिए, सूत्रों ने बताया कि अनुपूरक बजट में शिक्षा विभाग के लिए ज्यादा प्रावधान होगा ताकि इसका स्थापना खर्च पूरा हो सके। इसके अलावा संभावना है कि सरकार का गैर योजना खर्च बढ़ सकता है, क्योंकि बड़े पैमाने पर हो रही भर्तियों की वजह से सैलरी का बोझ बढ़ेगा। बिहार में शिक्षक, पुलिस के अलावा कई और विभागों में भर्तियां चल रही है। अधिकारियों ने बताया कि एक बार जब बहाली प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तो सैलरी मद में और कितना खर्च होगा, इसकी साफ साफ तस्वीर सामने आ जाएगी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के हजारों बच्चों की छात्रवृत्ति लंबित, के के पाठक ने सभी मामलों के समाधान का दिया अल्टीमेटम। शैक्षणिक सत्र 2018-19 से संबंधित बिहार के छत्तीस हजार बच्चों की पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति का मामला अभी तक लंबित है। इस संबंध में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने इकतीस जुलाई तक हर हाल में लंबित मामलों के भुगतान का अल्टीमेटम दिया है। हाल ही में हुई बैठक में उन्होंने माध्यमिक शिक्षा निदेशक से कहा कि इसके समाधान की सूचना विज्ञापन के जरिए दी जाए। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव पाठक की अध्यक्षता में हुई एक विशेष बैठक में पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की तरफ से छात्रवृत्ति के लंबित होने का मामला उठाया गया था। इसी तरह प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना में लंबित मामलों के समाधान के निर्देश दिए गए हैं। इसके समाधान की टाइम लाइन जुलाई तक रखी गई है।
में देखिए, बिहार में स्मार्ट पीडीएस से दुरुस्त होगी राशन वितरण प्रणाली, बिहार के डेढ़ करोड़ लोगों को होगा लाभ। राज्य सरकार ने केंद्र प्रायोजित स्मार्ट पीडीएस स्कीम को राज्य में लागू करने की मंजूरी दी है। मंत्रिमंडल से स्मार्ट पीडीएस स्कीम को मंजूरी मिलने के बाद इस पर तेजी से अमल होगा। देखिए, सभी अड़तीस जिलों में संचालित सार्वजनिक वितरण प्रणाली की छप्पन हजार दुकानें डिजिटल रूप में स्मार्ट बनेगी। केंद्र सरकार द्वारा इस स्कीम के क्रियान्वयन में साठ प्रतिशत राशि दी जाएगी, जबकि राज्य अंश की चालीस प्रतिशत राशि को राज्य सरकार को वहन करना होगा। इस स्कीम से सार्वजनिक वितरण प्रणाली में लीकेज को रोकने में और मदद मिलेगी। वह देखिए, प्रधानमंत्री पोषण योजना के तहत भारतीय खाद्य निगम से जो अनाज बिहार राज्य खाद्य निगम को आपूर्ति की जाती है और फिर उस अनाज को जन वितरण प्रणाली की दुकानों को मुहैया कराया जाता है। इससे पूरे डिलीवरी सिस्टम की नई टेक्नोलॉजी की मदद से ऑनलाइन मॉनिटरिंग सुनिश्चित होगी। बिहार सरकार के खाद्य सचिव विनय कुमार के मुताबिक सरकार ने स्मार्ट पीडीएस को सभी जिलों में प्रभावी ढंग से लागू करने का निर्देश जिलाधिकारियों को दिया है। में देखिए, राज्य में अब हर प्रखंड के दो स्कूलों में आधार केंद्र खुलेंगे। राज्य के सरकारी स्कूलों में भी अब बच्चों का आधार कार्ड बन सकेगा। इसको लेकर जल्द ही प्रदेश के सभी पाँच सौ चौंतीस प्रखंडों के दो दो स्कूलों में आधार मशीनें लगेगी। साथ ही आधार कार्ड बनाने के लिए तकनीकी कर्मियों और अन्य व्यवस्था की जाएगी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक को पत्र लिखकर शीघ्र ही उक्त व्यवस्था सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया है। पत्र में श्री पाठक ने कहा कि प्रखंड में स्थापित किसी भी दो साधन संपन्न स्कूलों का चयन कर वहां पर आधार मशीनों को स्थापित कराए। स्कूलों के चयन में भी इसका ध्यान रखा जाएगा कि इसके छात्र कोष और विकास कोष में पर्याप्त राशि हो, ताकि आधार कार्ड बनाने में किसी तरह की असुविधा का सामना न करना पड़े। स्कूलों में यह सुविधा होने से जिन विद्यार्थियों का आधार कार्ड नहीं बना है उनका आसानी से यहाँ आधार कार्ड बन जाएगा। खबर में देखिए, केंद्र सरकार ने लिया अहम फैसला, जन्म और मृत्यु के रजिस्ट्रेशन के लिए आधार ऑथेंटिकेशन को दी मंजूरी। केंद्र सरकार ने एक अहम फैसला लिया है। दरअसल केंद्र ने जन्म और मृत्यु के रजिस्ट्रेशन के लिए आधार ऑथेंटिकेशन को मंजूरी दे दी है। केंद्र ने इसे स्वैच्छिक बनाया है। सरकार ने रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के ऑफिस को जन्म मृत्यु के लिए आधार का ऑथेंटिकेशन के लिए मंजूरी दे दिया है। बता दें कि गृह मंत्रालय ने एक गजट नोटिफिकेशन जारी कर इस बात की जानकारी दी है। गृह मंत्रालय ने कहा कि रजिस्ट्रार जनरल के कार्यालय के साथ साथ जनगणना कमिश्नर भी इस तरह के पंजीकरण या रजिस्ट्रेशन के लिए आधार ऑथेंटिकेशन को मान सकते हैं और यह स्वैच्छिक भी रहेगा। दरअसल सरकार के उद्देश्य सेवाओं को बेहतर पहुंच और जीवन को आसान बनाना है, जिसके जरिए भारतीयों को बेहतर रहन सहन मिल सके। इसी बीच आधार जारी करने वाली संस्था UIDAI लोगों को प्रोत्साहित कर रही है कि वो अपने आधार को अपने मोबाइल नंबर से लिंक करा ले, जिससे कि वे बेहतर ढंग से सामाजिक कल्याण सेवाओं का फायदा ले सके।
बिहार में अब घर घर जाकर होगा वोटरों का सत्यापन, मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन जनवरी में। 2024 लोकसभा चुनाव होने वाला है। ऐसे में मतदाता पुनरीक्षण कार्यक्रम के तहत बिहार के सभी दो विधानसभा क्षेत्रों में मतदाता का सत्यापन का काम 21 जुलाई से आरंभ होगा। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश के बाद बूथ लेवल ऑफिसर राज्य के हर घर में जाकर मतदाताओं का सत्यापन करेंगे। सत्यापन के दौरान किसी मतदाता की मृत्यु हो गई है या उनके पता बदल गई है, ऐसे में मतदाता की नाम सूची से हटा दिया जाएगा। 26 दिसंबर को सभी दवा आपत्तियों का निष्पादन कर 5 जनवरी 2024 को अंतिम मतदाता सूची का प्रकाशन किया जाएगा। आयोग द्वारा लोकसभा चुनाव के पूर्व पहली जनवरी 2024 के आधार में मतदाता सूची के रिवीजन का काम आरंभ कर दिया है। पहले चरण का काम पहली जून से आरंभ किया गया है, जो बीस जुलाई तक चलेगा। इसी दौरान आयोग द्वारा राज्य के सभी निर्वाचक निबंधन पदाधिकारी, सहायक निर्वाचन निबंधन पदाधिकारी और बूथ लेवल ऑफिसर को आईटी से संबंधित और सभी प्रकार की गाइडलाइन और कानूनी प्रावधानों के प्रशिक्षण का काम पूरा कर लिया जाएगा।